Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bangladesh women versus West Indies women world cup ODI match जो कि खेला जाएगा बे ओवल में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की टीम्स क्या रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो वेन्यू है बे ओवल और यहाँ पर अभी तक हमने छह मैच देखे हैं। पहला मैच भी यहाँ पर हुआ था जहां पर वेस्ट इंडीज ने तीन विकेट से मैच जीता था। फिर इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ था जो आसानी से इंडिया ने जीता था। फिर यहां पर ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान का मैच हुआ है। फिर उसके बाद यहां पर पाकिस्तान साउथ अफ्रीका, अफ्रीका और यहां पर इंग्लैंड, और जो लास्ट लास्ट मैच यहां पर हुआ था वो हुआ था इंडिया और इंग्लैंड के बीच में। तो यहाँ पर अभी तक जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर देखने को मिल रहा है वो है 214 और बैटिंग फर्स्ट करते हुए दो बार जीते हैं और चेजिंग करते हुए आसानी हुई है टीम्स को और छह में से चार मैच जीते हैं। यहाँ पर स्पिनर्स को रिसेंट मैचेस में काफी ज्यादा मदद मिल रही है और ये मैच में अच्छे स्पिनर्स हैं। यहाँ पर इवन बांग्लादेश के पास अच्छे स्पिनर्स हैं और बांग्लादेश को विन करना है तो स्पिनर्स के ऊपर ही रिलाई करना होगा। सो स्पिनर्स यहाँ पर मदद मिलते हैं और स्पिन टू विन यहाँ पर गेम होने वाला है। सो यहाँ पर हमें अगर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करती है तो दो सौ तीस चालीस रन हमें देखने को मिलने चाहिए। वहीं अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करने को देखती है तो हमें दो सौ रन तक का स्कोर हमें देखने को मिलना चाहिए। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि सर्च करके जुड़ोगे तो बहुत सारे फेक चैनल्स है और आईपीएल आ रहा है तो बहुत लोग आपसे पैसे भी मांगेंगे। सो Fantasy Fortune के नाम से पैसे देने कोई मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। सो बात करते हैं यहाँ पर दोनों टीम्स की। सो यहाँ पर बांग्लादेश की टीम में कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। पिछला मैच जो है पाकिस्तान को हरा कर आ रही है, सो विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ ज्यादा छेड़खानी नहीं करेगी। वेस्ट इंडीज की तरफ से बात करें तो एक चेंज जो होना चाहिए और हो सकता है वो है अनीसा मोहम्मद की वापसी हो सकती है यहां पर राम हेरेक की जगह। बाकी और कोई खास चेंज होता हुआ नजर यहां पर भी नहीं आ रहा है। बात कर लेते हैं, पॉइंट्स टेबल दिखा देता हूं, ये आपको समझना जरूरी है। आ, तो यहां पर ये मैच जो है बहुत क्रूशियल है दोनों टीम्स के लिए। यहां पर बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज के लिए भी दोनों दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अदर्स टीम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका जिस तरह खेल रही है हाई चांसेस है दोनों ही टीम क्वालिफाई कर जाएगी। यहाँ पर फिर फाइट इंडिया यहाँ पर West Indies, New Zealand, England के बीच में हो सकती है और अगर बांग्लादेश ये वाला मैच जीत जाए तो वो भी गेम में आ सकती है। और सो अगर यहाँ पर वेस्ट इंडीज जीत गई ना ये मैच तो इनके छह पॉइंट हो जाएंगे और ये लोग जो है थर्ड नंबर पे आ जाएंगे। फिर जो कंपटीशन है वो और थोड़ा खतरनाक हो जाएगा। सो इंपॉर्टेंट मैच है सभी टीमों के लिए आ, के हिसाब से। बात कर लेते हैं, आईपीएल आ रहा है, सो आईपीएल में लीडर बोर्ड ला रहा है Fan2play। लीडर बोर्ड में क्या है कि आप जो भी चार्ट यहां पर लीडर बोर्ड होंगे हाफ क्वार्टर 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 वाले, बीस बीस मैच के आप कह सकते हो। और जो भी हर किसी का लीडर बोर्ड का विनर होगा वो जाएगा T twenty world cup final देखने ऑस्ट्रेलिया में। सो बहुत ही बढ़िया चीज़ ये लेकर आए हैं, काफ़ी एक्साइटेड हूं मैं तो इस चीज़ के लिए। अगर आप भी हैं सो लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना और लीडर बोर्ड में जरूर पार्टिसिपेट कर लेना। बात करते हैं बांग्लादेश की। सो यहाँ पर इनकी तरफ से शमीना सुल्ताना ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी, विकेट कीपिंग भी करेंगी और अभी तक तीनों मैच में डिसेंट पॉइंट दिए हैं। लास्ट मैच में चौबीस पॉइंट दिए हैं, उससे पहले इकतालीस और पैंतालीस। तो एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल पिक काम कर सकती है क्योंकि ओपन भी कर रही है प्लस विकेट कीपिंग कर रही है। काफी लोग इन्हें सेलेक्ट नहीं करेंगे बट स्टिल अच्छी पिक आपके लिए रह सकती है। यहां पर बात करते हैं शर्मीन अख्तर की। सो दो ही मैच खेली है, एक मैच में खेली नहीं थी और दोनों मैच में अच्छे पॉइंट्स दिए हैं। पिछले मैच में अड़सठ पॉइंट दिए हैं और दूसरे मैच में अड़तालीस पॉइंट्स। बैटिंग सेक्शन से इंपॉर्टेंट रहने वाली है। बात करते हैं फरगना हक की। सो इस टीम की सबसे इंपॉर्टेंट बैटर है ये, पिछले मैच में बानवे पॉइंट देकर आ रही हैं, उससे पहले इकसठ और उससे पहले बीस। सो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है टीम की। बात करते हैं निगर सुल्ताना की। ये अगर देखा जाए ना बैट जो विकेट कीपिंग सेक्शन में मेंशन है, ये अच्छी बैटर है लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं कर रही है। अगर विकेट कीपिंग ये कर रही होती तो मेरे हिसाब से बेस्ट पिक बन सकती थी यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में, लेकिन क्योंकि विकेट कीपिंग नहीं कर रही है और विकेट्स काफी गिर रहे हैं और स्पेशली बे ओवल में और भी गिर सकते हैं, सो उस केस में हल्का सा रिस्क रहेगा इनको लेने में क्योंकि बैटर अच्छी है लेकिन हल्का रिस्क फिर भी रह, रहने वाला है क्योंकि विकेट कीपिंग नहीं करेगी। बात करते हैं रुमाना अहमद की। सो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है टीम के लिए, आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। वाइस कैप्टन, कैप्टन तो सबकी हेली मैथ्यूज ही रहने वाली है स्मॉल लीग में, लेकिन आप इन्हें वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो क्योंकि आपको पिछले मैच में बयासी पॉइंट, उससे पहले पांच और उससे पहले पिचानवे पॉइंट्स। बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेती हैं और अच्छी फील्डर भी हैं, सो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कंसिडर कर सकते हैं स्मॉल लीग में, वरना इंपॉर्टेंट तो रहने ही वाली है। रितुमोनी सिलेक्शन बेहद कम है इनका, लेकिन अच्छी ऑलराउंडर हैं ये, आपको बैटिंग भी करके देती हैं और मोस्टली अपने ओवर्स जो हैं ऑलमोस्ट पूरे करती हैं। सो अगर टीम पहले बैट बॉलिंग करती है बांग्लादेश की, सो आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है स्मॉल लीग में। आ, बात करते हैं फहीना खातून की। So leg spinner last match में तीन विकेट्स निकाल के आ रही हैं, सो एक अच्छी बे ओवल में यहाँ पर ये अगेन विकेट्स निकाल सकती है, स्पेशली अगर बांग्लादेश पहले बॉलिंग करती है, एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाएगी। सलमा खातून, यहाँ पर इन्होंने तीनों मैच में डिसेंट पॉइंट्स दिए हैं, बावन, छियालीस और इकतीस, लेकिन यहाँ पर इन वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट जो है ना ये विकेट्स निकाल सकती हैं। सिलेक्शन कम है, ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन सकती है, सो इस चीज का ध्यान रखना है, विकेट्स निकाल सकती हैं ये वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। जहानारा आलम की बात करें, प्लेयर अच्छी है, फास्ट बॉलिंग करती है, लेकिन क्योंकि स्पिन काफी हो रही है यहाँ पर बे ओवल में, तो इनके जरूरी नहीं है कि टीम पूरे दस ओवर कराए और लोअर ऑर्डर में बैटिंग कर लेती हैं। चाहो तो ट्राई कर सकते हो खातून की जगह, एक अच्छा डिफरेंशियल बन सकता है, लेकिन हल्का रिस्क रहेगा क्योंकि ओवर जरूरी नहीं है, डिपेंड करेगा पिच पर। अगर स्पिनर का विकेट होगा तो इनके ओवर्स जो है डिडक्ट हो सकते हैं। यहाँ पर नईदा अख्तर हैं जिन्होंने अभी तक कुछ खास नहीं किया है, तीनों मैच में 12, 8 और 4 पॉइंट ही दिए हैं। सो ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्क रहने वाला है। बात करते हैं यहाँ पर तृष्णा की। सो पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे लेकिन उसके बाद विकेट नहीं निकाले हैं। और यहाँ पर अगेन जैसा मैंने आपको बताया कि इनके ओवर और आलम के ओवर जो है डिडक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये बॉलर ठीक है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन अगेन रिस्क रहेगा इस अगर इनको अगर आप ट्राई करते हैं तो। यहाँ पर बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की। सो यहाँ पर फरगना हक जो है इंपॉर्टेंट है, रुमाना अहमद इंपॉर्टेंट है इस टीम से, खातून इंपॉर्टेंट है और रितु मोनी ये जो है इनके इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं वेस्ट इंडीज की। सो यहाँ पर सो यहाँ पर डॉट इन ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी, काफ़ी अच्छी प्लेयर है, काफ़ी लोग इन्हें कल के मैच में वाइस कैप्टन करने वाले हैं, आप भी कर सकते हैं, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है वेस्ट इंडीज़ की। सो चेजिंग में डॉट इन जो है उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, लेकिन पहले बैटिंग करते हुए आप इन्हें तब भी कर सकते हैं, लेकिन पहले बैटिंग करते हुए दूसरे ऑप्शन भी आप कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन चेजिंग करते हुए मुझे लगता है काफ़ी अच्छी वाइस कैप्टन की चॉइस बन सकती है। यहाँ पर हेली मैथ्यूज़ की बात करें, हर मैच में रन कर रही हैं, दस ओवर कर रही हैं, प्लस आपको ओपन ओपन करके दे रही हैं, मैच भी बांग्लादेश के अगेंस्ट है। सो यार बेस्ट कैप्टन चॉइस यही रहेगी स्मॉल लीग में, हर कोई जो है हेली मैथ्यूज को ही आ, कैप्टन करने वाला है। आप ग्रैंड लीग में क्या कर सकते हो, आप इनको मल्टीपल टीम्स में कैप्टन कर सकते हो और वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, क्योंकि ये जो है कम से कम पिचहत्तर परसेंट लोगों की कैप्टन है, सो अगर ये वाइस कैप्टन वाली परफॉर्मेंस भी दे गई ना तो भी ये आप क्या कर सकते हो, आप इनको ग्रैंड लीग में ना मल्टीपल टीम्स में या जितनी भी टीम्स आप लगा रहे हो उसमें वाइस कैप्टन आप इन्हें कर सकते हो और कैप्टन रोटेट कर सकते हो, ठीक है, आप ये भी ऐसा कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में तो बेस्ट चॉइस ये कैप्टन की रहने ही वाली है। केशिया नाइट है जिनका इस आ, ये वर्ल्ड कप काफी बेकार जा रहा है, रन्स नहीं कर रही हैं, वन डाउन बैटिंग करेंगी, सिलेक्शन पांच परसेंट है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। बात करते हैं स्टेफानी टेलर की, टीम की इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और यहां पर बॉलिंग कर सकती हैं इस विकेट पे, और आपके लिए अगर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करती है तो स्मॉल लीग में आप इन्हें वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। शिमाइने कैम्बल की बात करें, विकेट कीपिंग कर रही हैं, हर मैच में इन्होंने पॉइंट्स ऑलमोस्ट दिए हैं, आ, सो काफ़ी लोग इनको ट्राई करने वाले हैं। लेकिन अगर वेस्ट इंडीज चेस कर रही है तो आप उस केस में बांग्लादेश के कीपर को भी प्रेफरेंस दे सकते हो। सी नेशन की बात करें, आ, पहले दो मैच में ठीक खेली थी लेकिन लास्ट दो मैच में उतना अच्छा नहीं, आ, फिर भी अगर अच्छा भी खेलने तो काफ़ी नीचे बैटिंग करती हैं, बॉलिंग नहीं करती हैं, सो रिस्क रहता है इनको लेने के लिए। सो यहाँ पर आप ग्रैंड लीग में इन्हें ट्राई कर सकते हो। आलिया अलीन की बात करें और तो यहाँ पर थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेती हैं, लेकिन रिस्की रहती हैं हमेशा, क्योंकि हर मैच में इनको कितने ओवर मिलेंगे ये सिर्फ और सिर्फ कैप्टन ही बता सकती हैं। सेम रहता है हेनरी का, हेनरी अगर दोनों में देखा जाए तो हेनरी ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर हेनरी के भी यही रहता है कि ओवर इनको भी पूरे नहीं मिलते हैं और बैटिंग एंड में आके कर लेती हैं। ये प्लेयर जो है एलिन से अगर एक को कंसिडर करना हो तो मैं हेनरी को पहले कंसिडर करूंगा, लेकिन रिस्क रहता है क्योंकि कभी कभी मैचेस में इन्हें तीन चार ओवर देके ही रुकवा दिया जाता है। बात करते हैं यहाँ पर अनीसा मोहम्मद अगर खेलती हैं तो आपकी टीम में होनी ही होनी चाहिए और पहली बॉलिंग करते हुए आप उन्हें वाइस कैप्टन भी टीम का कर सकते हैं और ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई किया जा सकता है। अगर बात करें रामा की, अगर ये खेलती हैं तो ठीक बॉलर हैं, चाहो तो कंसीडर कर सकते हो, लेकिन उनसे अच्छी और पिक्स आपके पास मिल जाएंगी। बात करते हैं शकीरा सलमान की, सो ये एक डिफरेंशियल प्लेयर साबित हो सकती हैं, काफ़ी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे, आप चाहो तो इन्हें ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर बांग्लादेश की पहले बैटिंग आती है और यहाँ पर वेस्ट इंडीज बॉलिंग करती है तो सलमान विकेट्स निकाल सकती है। ओकोनेल की बात करें, शमीन या ओकोनेल की बात करें, हर मैच में ऑलमोस्ट पॉइंट देती हैं और एक अच्छी बॉलर हैं, सो एक इंपॉर्टेंट बॉलर बन जाती हैं स्पेशली बांग्लादेश के अगेंस्ट। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहाँ पर हेली मैथ्यूज, डॉटिन, यहाँ पर टेलर, मोहम्मद और कॉर्नेल जो हैं इनकी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। ग्रैंड स्मॉल लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लें तो यहाँ पर मैथ्यूज अच्छी ऑप्शन रहेंगी, जो बेस्ट रहेंगी, हर कोई इनको ही ट्राई करने वाला है as a captain small league में। कोई बहुत ही ज़्यादा रिस्क लेकर आए वो ही कुछ अलग करेगा, अदरवाइज मैथ्यूज ही सबकी कैप्टन रहेंगी। मेन आएगा कि वाइस कैप्टन किसको कर रहे हो। डॉटिन को चेसिंग करते हुए आप कर सकते हो और बैटिंग फर्स्ट में यहाँ पर टेलर या फिर रुमाना अहमद को वाइस कैप्टन किया जा सकता है। ग्रैंड लीग में बात करें तो यहाँ पर मैथ्यूज और टेलर, मैथ्यूज इसलिए क्योंकि यार दस ओवर कर रही हैं और ओपन कर रही है, सो बेस्ट चॉइस इस मैच में, चाहे स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो, इवन दो हर कोई उनको कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं है आप जबरदस्ती रिस्क ले लो, तो आप यहाँ पर मैथ्यूज को भी ग्रैंड लीग में भी कैप्टन ट्राई कर सकते हो। स्टेफानी टेलर काफी अच्छी कैप्टन बन जाएंगी और सलमा खातून मेगा ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो, हमारे पास विकेट कीपिंग में चार ऑप्शन है, यहाँ पर कैम्बल है, शमीमा है, यहाँ पर सुल्ताना और केशिया नाइट है। यहाँ पर अगर देखा जाए केशिया नाइट को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, वन डाउन खेल रही हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है लेकिन बांग्लादेश के अगेंस्ट रन कर सकती हैं, सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में उतना नहीं। सुल्ताना अच्छी खिलाड़ी हैं, अच्छी बैटर हैं, लेकिन विकेट कीपिंग नहीं कर रही हैं, सो इस वजह से मैं इनको ट्राई नहीं करूंगा। यहाँ पर अब बात आ जाती है कैम्बल और शमीमा की, सो यहाँ पर शमीमा जो है ओपन भी कर रही है प्लस विकेट कीपिंग कर रही है, और कैम्बल जो है वो अच्छी फॉर्म में है प्लस विकेट कीपिंग। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर कैम्बल को लिया है, लेकिन अगर बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है तो आप शमीमा को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से यहाँ पर जो पहली चॉइस रहेंगी वो डॉटिन है, यहाँ पर हक है और अख्तर है, यही बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में आ रहे हैं। यहाँ पर कुछ रिस्क लेना चाहते हो तो यहाँ पर सी नेशन को यहाँ पर अख्तर की जगह ले सकते हो, बाकी और किसी के खेलने के चांसेस कम नजर आ रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें सो यहाँ पर हेली मैथ्यूज, रुमाना अहमद आपकी टीम में होनी चाहिए, स्पेशली हेली मैथ्यूज तो होनी ही होनी चाहिए। स्टेफानी टेलर कल के मैच में अच्छा कर सकती हैं, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए, सो वो मेरी टीम में है। और खातून जो है उनको मैंने अपनी टीम में रखा है, विकेट्स निकाल सकती हैं। एक प्लेयर जो यहाँ पर रितु मोनी, ये अच्छी ऑलराउंडर है, सिलेक्शन काफ़ी कम है, आप यहाँ पर अहमद, टेलर या फिर खातून में से किसी एक को ड्रॉप करके यहाँ पर रितु मोनी को भी ट्राई कर सकते हो, एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएंगी। यहाँ पर सी हेनरी है, सिलेक्शन कम है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में हल्का रिस्क रहता है, लेकिन प्लेयर ठीक है, विकेट और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन कर सकती हैं। बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पर कॉनेल और मोहम्मद अगर खेलती हैं तो दोनों ही मेरी टीम में होने वाली है। मैं मान के चल रहा हूँ कि मोहम्मद को मैच मिलना चाहिए, अगर नहीं मिलता तो चेंजेस कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए मोहम्मद को रखा है। अब हमारे पास एक ऑप्शन बच रहा है, आलम के लिए क्रेडिट नहीं है और यहाँ पर फातून है, मैं फातून के साथ जा रहा हूँ। सलमान भी एक अच्छी ऑप्शन है, इस्लाम है, यहाँ पर अनिल है, इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं खातून के साथ जा रहा हूँ। लास्ट मैच में भी तीन विकेट निकाल के आई हैं, अच्छी स्पिनर है, अच्छी स्पिन कर रही थी लास्ट मैच में भी, और यहाँ पर स्पिनर्स को मदद है तो विकेट निकल सकते हैं। तो मेरी जो है ये टीम बन रही है, इसमें कैप्टन सो ऑब्वियस है, यहाँ पर हेली मैथ्यूज कैप्टन होने वाली है। अभी भी लगभग चौहत्तर परसेंट लोगों की कैप्टन है और आ, मुझे लगता है इतने ही परसेंट की रहने भी वाली है। सो इससे आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो, और अगर आप बहुत रिस्क लेना चाहते हो तो आप इन्हें as a normal player grand league में ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं वाइस कैप्टन की। सो डॉटिन है, यहाँ पर अहमद है और टेलर है। अगर यहाँ पर देखो डॉटिन जो है इंडिया के मैच में उनकी बैक में थोड़ा इशू था, लेकिन उसके बाद भी खेली हैं और फॉर्म में भी हैं, सो आप उनको वाइस कैप्टन कर सकते हो। यहाँ पर टेलर एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन सकती हैं कल के मैच में, स्पेशली अगर वेस्ट इंडीज की पहले बैटिंग आती है। यहाँ पर अहमद को भी आप ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैंने यहाँ पर डॉटिन को वाइस कैप्टन किया है, लेकिन जो है मैं टेलर को वाइस कैप्टन कर सकता हूं अगर टीम की पहले बैटिंग आती है उस केस में। सो ये जो है मेरी टीम बन रही है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो उससे पहले जो है आपको मैं Fan2play ऐप की भी टीम दिखा देता हूँ। वैसे तो इस मैच में क्रेडिट का कोई खास इशू नहीं है, सो सेम टीम के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। इस टीम में मैं क्या कर सकता हूँ, अगर वेस्ट इंडीज यहाँ पर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आती है ना, उस केस में अख्तर की जगह मैं यहाँ पर रितु मोनी को टीम में ले पाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर दो बैट्समैन के साथ भी आप टीम बना सकते हैं। सो वो चेंज मैं कर दूंगा अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आती है। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू आप डाउनलोड कर लें। आईपीएल में काफी अच्छे ऑप्शंस यहाँ पर ऑफर्स आने वाले हैं। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। So grand league team number one मैंने यही रखी है, सिमिलर टीम, लेकिन कैप्टन जो विकेट कीपर चेंज किया है, इसमें शमीमा को मैंने रखा है। कैप्टन मैंने टेलर को किया और वाइस कैप्टन जो है मैंने मैथ्यूज को किया है। ये जो मैच है ना, देखो यार, इसमें आपने बहुत सारे चेंजेस नहीं करने हैं, एक एक दो दो चेंजेस करके आप ना ग्रैंड लीग निकाल सकते हो। स्पेशली अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन सिमिलर चाहो तो रख सकते हो, किसी एक प्लेयर को पकड़ लो कि उनको कैप्टन या हर टीम में वाइस कैप्टन आप कर सकते हो और वो आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। बात कर लेते हैं टीम टू की। इसमें मैंने क्या किया है, अगेन इसमें मैंने आ, देखो एक जो मैंने चेंज किया है वो यहाँ पर कॉनेल की जगह सलमान को ले लिया और केशिया नाइट जिसे कोई नहीं लेने वाला है उनको मैंने विकेट कीपिंग में लिया है, क्योंकि वन डाउन बैटिंग कर रही है, रन कर सकती हैं। हेली मैथ्यूज कैप्टन रखी है, वाइस कैप्टन मैंने खातून को रखा है। सो ये मेरी ग्रैंड लीग टीम नंबर टू है। अगर आपको ये अच्छी लगती है तो सेम टीम से खेल सकते हैं, अदरवाइज आप एक से दो चेंजेस करके मल्टीपल टीम्स भी बना सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल का मैच कौन जीतने वाला है और हेली मैथ्यूज कैसा परफॉर्मेंस देने वाली है, कमेंट करके जरूर बताना।
साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। और जुड़ जाइए हमारे साथ Telegram Channel पर fantasy fortune, लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। Thank you guys.